Good morning friends. Friends, आज हम चर्चा करेंगे रेनुला के बारे में, जानेंगे कि रेनुला क्या होता है, क्यों बनता है, क्या ये कैंसर में भी तो कन्वर्ट हो सकता है या कैंसर तो नहीं है। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा क्या इसके लक्षण आते हैं और रेनुला है आपको तो इसे ठीक करने की जो होम्योपैथी में सबसे असरदार दो होम्योपैथी दवाइयाँ होती हैं उनकी चर्चा करूँगा, उनके लेने की एग्जैक्ट पोटेंसी के बारे में बताऊँगा, तरीके के बारे में बताऊँगा जिसे लेके अपनी आप समस्या ठीक कर सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर संतुष्ट पांडे, बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका। डियर फ्रेंड्स, जीभ के नीचे एक cyst ban jata है जो रेनुला कहलाता है। ये रेनुला Salivary gland का ट्रांसफॉर्मेशन होता है या Salivary gland की वजह से बनता है, जिसमें सलाइवा ही फील्ड रहता है। ये cyst के अंदर सलाइवा ही फील्ड रहता है। ये clear कलर का मिल सकता है, कभी-कभी ये bluise colour का भी देखने को मिल सकता है। Salivary gland में ब्लॉकेज हो जाता है या फिर चोट लग गई, trauma हो गया, इंजरी हो गई तो रेनुला का फॉर्मेशन हो जाता है या फिर रेनुला बन जाता है। डियर फ्रेंड्स, ये कोई कैंसर नहीं है, ना ही ये कैंसर को बना सकता है, ना ही ये कैंसर में कन्वर्ट हो सकता है। ये एक ना तो कोई bacterial disease है, ना तो fungal disease है, ना तो वायरल disease है। मीन्स ना तो ये बैक्टीरिया से होता है, ना तो फंगस की वजह से होता है, ना तो virus की वजह से होता है। most important बात कि ये कोई contagious disease भी नहीं है कि एक से दूसरे में फैल जाए। रेनुला ज़्यादातर बच्चों में होने वाली disease है, ज़्यादातर बच्चों में देखने को मिलता है, परंतु एडल्ट ग्रुप बेसिकली 20 से 40 वर्ष के लोगों के भी बीच में ये देखा जाता है, लेकिन रेशियो बच्चों के कंपेरेटिवली कम होता है। इनके लक्षणों की बात करें कि क्या लक्षण आते हैं, तो सबसे पहला लक्षण तो यही आएगा कि हमारे, अ, ब-, Salivary gland जो है वो स्वेल कर जाएंगी, स्वेलिंग देखने को मिलेगा, cyst जैसा देखने को मिलता है। वही बात वापस कि ये clear कलर का भी मिल सकता है, bluish colour का भी मिल सकता है। क-, इसकी साइज वेरी करती रहती है, up and down होता रहता है। सलाइवा, Salivary glands में होने की वजह से ये कभी-कभी difficulty in swallowing कर सकता है, मतलब निगलने में या खाने में थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट या फिर डिफिकल्टी पैदा कर सकता है। रेनुला ये साइज में बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर रहा है तो आपको सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है, लेकिन ये सब रेयर, ये रेयर symptoms हैं। डियर फ्रेंड्स, इसको ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा होती है। दो दवाइयों को मैं नाम बता रहा हूं जिन्हें लेके अपनी समस्या को ठीक कर सकते हैं। वैसे रेनुला एक surgical disease है, परंतु होम्योपैथी का दवाइयों का इन पे असर होता है, अच्छा इफेक्ट आता है। इसमें सबसे पहली मेडिसिन का नाम आता है Thuja. Thuja medicine का थ्री सी एच पावर लेना है। सेकेंड मेडिसिन का नाम आता है merc Sol. इस मेडिसिन का three six C H power लेना है। दोनों दवाइयों की चार चार बूंदें लीजिए और दिन भर में चार बार यूज़ करिए। आप जल्दी ही देखेंगे आपको रिजल्ट मिलने लगेगा, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। समय के साथ आपका रेनुला खत्म हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। डियर फ्रेंड्स, बहुत ही कलेक्टिव स्टडी है। पूरा वीडियो आपको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो को शेयर करिए, ज़्यादातर लोगों को फ़ायदा दिलाइए। बहुत ढेर सारे लोग इस समस्या से सफ़र कर रहे हैं और मिसगाइड हो रहे हैं, प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिल पा रहा है। यदि आप मुझे पहली बार देखें या आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा, जिससे जो मैं भी मैं वीडियो बनाऊँ उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। Thank you, thanks for watching.